Hello friends, welcome to my channel. आज हम लोग देखेंगे femur. तो ये हमारी है femur, ये पूरी दिखाई दे रही है आपको। तो ये हमारी है femur. पहले कुछ इसके फीचर्स जान लेते हैं। femur जो होती है वो थाई रीजन की बोन होती है। ये longestbone होती है बॉडी की और ये strongestbone होती है। अब हमें याद कैसे रखना है कि femur के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर, वैसे तो ये ऐसे भी याद हो जाएंगे, पर फिर भी मैं आपको एक trick बता देती हूँ। femur मतलब फाइल, फाइल में हम लोग बनाते थे एल एस मतलब लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। जो हम लोग femur में फाइल में जो हम लोग लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन के डायग्राम बनाते थे, तो femur लॉन्गेस्ट strongestbone होती है बॉडी की। ये ऐसे भी आ सकते हैं कि femur सब लंबाई में सबसे बड़ी होती है, femur लॉन्गेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट होती है और femur लंबाई में सबसे बड़ी होती है। हम लोग देखेंगे साइड डिटर्मिनेशन कि हमें कैसे बोन पहचाननी है, कौन से तरफ की है। साइड डिटर्मिनेशन का मतलब इतना ही होता है कि वो किस साइड, लेफ्ट या राइट किस तरफ की बोन है, बस हमें इतना ही बताना है। और वो जनरली दो चार पॉइंट से हम बता सकते हैं किसी भी बोन के बारे में। हम लोग देखेंगे femur का साइड डिटर्मिनेशन। तो सबसे पहले हम जानते हैं अकॉर्डिंग टू बुक हमें तीन पॉइंट याद रखने हैं। femur जो है वो उसके अपर एंड में हेड प्रेजेंट है, अपर एंड में हेड प्रेजेंट है, लोअर एंड जो है उसका एक्सपेंडेड है और दो कॉन्डाइल प्रेजेंट है। ये हमारा पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट, इसका जो शाफ्ट है वो कॉन्वेक्स फॉरवर्ड है। एंटीरियर एस्पेक्ट में जो हमें दिखाई दे रहा है इसका जो शाफ्ट है वो है कॉन्वेक्स फॉरवर्ड। तीसरा पॉइंट, इसका जो हेड है, ये पार्ट हेड अपर एंड में जो हेड है वो मीडियली डायरेक्टेड होता है। ये साइड डिटर्मिनेशन के तीन पॉइंट हैं जो बुक में दिए हैं, वो आपको याद रखने हैं। अब मैं आपको बता रही हूँ कुछ जो सिर्फ आपको अपने लिए जानना है और उससे आप हमेशा बोन एग्जैक्टली डिटरमाइन कर पाएंगे कि किस साइड की है। तो सबसे पहली बात, ये जो हेड है ये मीडियली प्रेजेंट है, ठीक है, ये हेड मीडियली प्रेजेंट होगा अपर एंड में। और ये, ये जो इसमें ट्यूबरकल है इन्हें हम कहते हैं ट्रोचेंटर। ये जो प्रोमिनेंट एलिवेशन इसमें है इन्हें क्या कहते हैं, ट्रोचेंटर। ये हमेशा कहाँ प्रेजेंट होता है, पोस्टीरियर एस्पेक्ट पे प्रेजेंट होता है हमेशा और हमेशा पोस्टीरियर एस्पेक्ट पे। किसी भी साइड की बोन लेंगे तो हेड अगर हमें एंटीरियर एस्पेक्ट दिख रहा होगा तो हेड जो होगा वो स्मूथ दिख रहा होगा। ये नेक के पास वाला रीजन हमें स्मूथ दिखेगा, मतलब हम एंटीरियर एस्पेक्ट देख रहे हैं। और अगर हमें ये ट्रोचेंटर प्रेजेंट दिखाई दे रहे हैं तो हम क्या देख रहे हैं, पोस्टीरियर एस्पेक्ट। और इसके जो लोअर एंड में होता है, ये जो दो कॉन्डाइल होते हैं ये पोस्टीरियर एस्पेक्ट में प्रोमिनेंट होते हैं। आगे से हमें सिर्फ ये देख, समझ आ रहा है कि इसमें दो कॉन्डाइल प्रेजेंट है, पर जब हम पोस्टीरियर एस्पेक्ट से इन्हें देख रहे हैं तो ये टो, ये जो दो कॉन्डाइल हैं ये प्रोमिनेंट हमें नज़र आ रहे हैं।
तो ये साइड डिटर्मिनेशन का पॉइंट हो गया कि हेड एंटीरियर एस्पेक्ट में हमें कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा, कोई एलिवेशन नहीं प्रेजेंट है एंटीरियर एस्पेक्ट में, हेड मीडियली डायरेक्टेड है। लेकिन जब हम इन्हें पोस्टीरियर एस्पेक्ट से देखेंगे तो दो एलिवेशन प्रेजेंट है, तो ये एलिवेशन से आप याद रख सकते हैं और इससे। लेकिन अगर कोई आपसे पूछेगा कि साइड डिटर्मिनेशन के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताओ तो आपको ये तीनों पॉइंट बताने हैं कि जो अपर एंड होता है उसमें हेड प्रेजेंट होता है, हेड मीडियली डायरेक्टेड होता है, जो इसका शाफ्ट होता है वो कॉन्वेक्स फॉरवर्ड होता है और लोअर एंड एक्सपेंडेड होता है और उसमें दो कॉन्डाइल्स प्रेजेंट होते हैं। अब लोअर एंड में तो समझ नहीं आ रहा कौन सा लेटरल साइड है कौन सा मीडियल, तो कैसे पता करेंगे कि कौन सा लेटरल कॉन्डाइल है और कौन सा मीडियल। तो ये जो अपर एंड है उसमें जो हेड प्रेजेंट है वो हमेशा मीडियली, तो इसके सीधे से नीचे आएंगे हम लोग और ये जो कॉन्डाइल होगा वो मीडियल कॉन्डाइल होगा। ये जो मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट बताया ये आपको अपनी जनरल नॉलेज के लिए, ताकि आप सही बोन डिटरमाइन कर सकें। और सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट कि अगर हमें पता है कि ये किस तरफ की बोन है, हमें उसी हाथ से उठानी है। जब तक हमें नहीं पता ये हमें दोनों हाथों से उठानी है। जब हमें पता है कि ये किस तरफ की बोन है तो हम उसे उसी हाथ से उठाएंगे। तो ये हमारी राइट साइड की बोन है। ये कॉन्डाइल कहाँ प्रोमिनेंट होते हैं? पोस्टीरियर एस्पेक्ट पे हमेशा और हमेशा पोस्टीरियर एस्पेक्ट पे प्रोमिनेंट होते हैं। ये ट्रोकेंटर हमें कहाँ दिखाई देते हैं? पोस्टीरियर एस्पेक्ट पे दिखाई देते हैं। और आगे से हमें कुछ भी नहीं दिखता, बस ये हेड दिखता है और थोड़ा सा समझ आता है कि हाँ कुछ कॉन्डाइल प्रेजेंट है, बट यहाँ पर प्रोमिनेंट नहीं है। और जो शाफ्ट होता है वो एंटीरियर एस्पेक्ट पे स्मूथ होता है। तो ये हमारा साइड डिटर्मिनेशन कंप्लीट हो गया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक share subscribe करें मेरे channel को। फिर मिलेंगे, और आप कौन सी बोन और कौन सा टॉपिक चाहते हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। Bye bye.